पंद्रा जून दो पहर दो बजे गलवान घाटे हिमालाई की उचाईयों पर भारतिय सीमा का एक सुधूर वीरान इलाका कॉर्पल एहमद बेस को खबर देते हैं कि फॉवर्ट पोस्ट से जंडा नदारत है सर देखिए वहाँ और भी है परवतों पर उस दिन फॉजी कमांडो अखेले नहीं थे दुश्मन सैनिकों ने घिट्टे पत्थरों की आज लेकर फॉजी यूनिट पर धवा बोल दिया कभिन बैस का स्कॉर्ट थी का भारतिये शेत्र में घुस्पाई की उसे सामना हुआ रिपीट स्कॉर्ट थी का दुश्मन उसे सामना हुआ लेटनेंट सिंकी पिट्रोल थी टीम को जिस आखरी विरोधी का सामना करना पड़ा वो थे बूस खलन से गिरे पत्थर और चट्टा और फिर अंधेरा चा गया छे घंटे बाद जब लेटनेंट सिंकी आख खुली तो उनका सर चक्रा रहा था पहाड से हुई पत्थरों की उस बौचार से खरोचों और घावों के साथ उनके सर पर भी चोटाई थी अहमद धिलो रवी फिर भी उनकी हालत उन दोनों फौजी भाईयों से बैतर थी जो उनके पास बर्फ में शहीर हो चुके थे कम से कम वो जिन्दा तो थे बारतीय सेना बिना लड़े कभी हार नहीं मानती और फौजी कभी पीछे नहीं हटता ये लड़ाई ऐसे खत नहीं होगी मैं ऐसा होने ही नहीं दूँगा बहादुरी भाईचारे और भारत के लिए फौजी